Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Body Polishing with dtan किस तरीके से किया जाता है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि Body Polishing से हमें क्या-क्या बेनिफिट होते हैं। Body Polishing से हमें सिर से लेकर पैर तक ब्लड सर्कुलेशन हमारा बढ़ जाता है, स्किन का जो हमारा टोन होता है वह इम्प्रूव हो जाता है, स्किन का टेक्सचर इम्प्रूव हो जाता है, स्किन में न्यू सेल्स बनने लगते हैं और डेड सेल्स अच्छे तरीके से रिमूव हो जाते हैं। जो हमारी स्किन ड्राई है, डिहाइड्रेट्स है, सन से डैमेज हो गई है, वह भी काफ़ी अच्छे तरीके से ठीक हो जाती है। स्किन डी स्ट्रेस हो जाती है और स्किन को काफ़ी रिलैक्स मिलता है। तो Body Polishing आप किसी अदर पर्सन से करवाएं तो ज़्यादा अच्छा है। और हमने जो भी प्रोडक्ट यूज़ किए हम आपको दिखा रहे हैं। ओजोन की intenso hydrate cocoa body polishing काफ़ी अच्छी है। इसमें हंड्रेड परसेंट कोकोआ का यूज़ किया गया है। यह ऑर्गेनिक है और इसमें हर्बल एक्टिविटीज़ का यूज़ किया गया है, एसेंशियल्स ऑयल है और इसमें किसी भी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट होने का चांस नहीं है। इसमें जो जो प्रोडक्ट हैं उसमें हमें मिलता है क्लींजर, स्क्रब, क्रीम और मास्क। इस तरीके से हमें प्रोडक्ट मिलते हैं और साथ में प्रॉपर हैंड मूवमेंट के लिए मिलता है Body Polishing ऑयल, ताकि हम अच्छे तरीके से स्किन को बाद में नरिश कर सकें। साथ में मिला है हमें सीरम, काफ़ी अच्छा सीरम है और हैंड मूवमेंट के लिए हमें एक टोनर भी मिलता है मिंट का, जिसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। स्किन में कोई भी इन्फेक्शन नहीं होता इससे। तो इस तरीके से यह Body Polishing किट आती है। इसमें फाइव क्लींजर हैं, फाइव स्क्रब हैं, फाइव क्रीम हैं और फाइव मास्क हैं। वन टाइम में one two three four product use करके आप वन Body Polishing ईजिली कर सकते हैं, यानी आप इस पूरी किट से फाइव टाइम्स Bodypolish कर सकते हो। तो आप पार्लर पैक में यूज़ करना चाहते हो तो आप इसको लेके आएँ, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। स्किन काफ़ी अच्छी हो जाती है, स्किन में काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ लुक आ जाती है। हमने लिए है, सबसे पहले लिया है, तो सबसे पहले मैंने लिया है क्लींजर ओजोन का। अच्छे तरीके से आपने क्लींजर को पूरी बॉडी पर अप्लाई कर लेना है। अगर आप full body Polishing कर रहे हैं उसी तरीके से, जैसे कि मैंने इनकी पूरी कमर पर अच्छे तरीके से क्लींजर को अप्लाई कर लिया है। और प्रॉपर आपका हैंड मूवमेंट अच्छे तरीके से हो सके तो उसके लिए आप टोनर का यूज़ करें। अगर आपके पास टोनर ना हो, क्योंकि मुझे इस किट के साथ टोनर मिला था इसलिए मैंने हैंड मूवमेंट के लिए टोनर का यूज़ किया है। अगर आपके पास टोनर नहीं है तो आप रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। पानी का यूज़ ना करें क्योंकि पानी से आपको प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिलेगा, तो इसलिए केवल आप रोज़ वाटर का यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो आज मैं आपके साथ छोटे-छोटे helpful tips and trick share करने जा रही हूँ जो काफ़ी आपको हेल्प करेंगे जब आप किसी का फेशियल करते हो, massage करते हो या Body Polishing करते हैं करते हो। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होने वाला है आज का। आप देख रहे हैं किस तरीके से मैं massage दे रही हूँ, आपने भी इस तरीके से massage देनी है। Body Polishing कर रहे हैं तो आप किसी अदर पर्सन की भी हेल्प ले सकते हैं। अच्छे से स्टेप करें, जब भी आप Body Polishing करें तो आप वीडियो को लगा लें, इससे आपको काफ़ी अच्छा।
आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब हम यूज़ कर रहे हैं स्किन में Dtan. Dtan इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि मेरे क्लाइंट के हेयर्स नहीं हैं, ना ही तो इन्हें वैक्सिंग की नीड है ना ही ब्लीच की। तो ऐसे में हम Dtan कर सकते हैं। Dtan से हमारी स्किन काफ़ी अच्छी हो जाती है। Dtan जब हम लेते हैं, जब हमारी स्किन बर्न हो गई हो, हमारी स्किन में tanning आ गई हो, अगर हमारी स्किन में धूप के कारण tanning हो गई हो, गर्मी में बाहर घूमने से, तेज़ धूप में से हमारी स्किन टैन हो जाती है, सर्दी के दिनों में जब हम बाहर बैठते हैं तो हमारी स्किन टैन हो जाती है, तो उस tanning को रिमूव करने के लिए हमें Dtan करना पड़ता है। आप केवल Dtan भी कर सकते हैं, अच्छे से बॉडी को क्लीन करके सिर्फ आप Dtan भी कर सकते हैं बॉडी पर। इससे आपकी स्किन में जितनी भी tanning होगी बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाएगी। आपने Dtan लगाकर बॉडी पे 15 मिनट्स के लिए छोड़ देना है और फिर कम से कम पाँच मिनट के लिए बहुत अच्छे तरीके से massage देनी है। इससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा, स्किन की tanning रिमूव हो जाएगी। बहुत अच्छे तरीके से massage दे रहे हैं हम। प्रॉपर हैंड मूवमेंट के लिए रोज़ वाटर का यूज़ करें। मैंने टोनर का यूज़ करना है। आपने गर्दन पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि हमारी जो गर्दन होती है वो फुल नेक, फुल कमर से थोड़ी सी अलग हो जाती है, तो वहाँ पर हमारी ब्लैकिश ज़्यादा आती होती है। तो ऐसे में स्किन इवन टोन हो जाए इसलिए थोड़ा गर्दन पर ज़्यादा ध्यान दें, बहुत अच्छे तरीके से massage दें। अगर आप केवल Dtan कर रहे हैं तो 15 मिनट्स के लिए massage दें और फिर उसके बाद रिमूव करें। अगर आप Body Polishing में Dtan कर रहे हैं तो 5 मिनट massage करके अच्छे तरीके से फिर आपने Dtan को रिमूव कर देना है, यानी वाइप आउट कर देना है। पर आपने उससे पहले ये चीज़ का ध्यान देना है, Dtan को आपने लगाकर कम से कम 15 मिनट्स के लिए छोड़ना ज़रूर है, ताकि जितनी भी मैल स्किन में है अच्छे तरीके से उगल जाए उगल जाए यानी कि जैसे हम कपड़े धोते हैं तो पहले कपड़े को भिगो के रख देते हैं ताकि जितनी भी मैल है वो बहुत अच्छे तरीके से उगल जाए। उसी तरीके से हमने Dtan को भी स्किन पर अच्छे तरीके से लगा कर छोड़ देना है, देन massage करनी है। उसके बाद आपने वेट टावल या फिर वेट टिश्यू पेपर का यूज़ करके अच्छे तरीके से रिमूव कर देना है। Dtan करने के बाद हमारी स्किन में अब हम करने जा रहे हैं स्क्रबिंग। स्क्रबिंग से हमारी स्किन के डेड सेल्स रिमूव हो जाते हैं, काफ़ी अच्छा ग्लो आ जाता है, स्किन के पोर्स क्लीन हो जाते हैं। तो अच्छे तरीके से आपने स्क्रबिंग करनी है, नेक पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है। स्क्रबिंग का जो भी वर्क है हम आपको जब भी हम बॉडी पर स्क्रबिंग कर रहे हैं तो हमारा हैंड मूवमेंट थोड़ा हार्ड होगा। इसके अपोजिट जब हम फेस पर स्क्रबिंग करते हैं तो हमारा हाथ जो होता है काफ़ी जेंटल होता है। फेस पर स्क्रबिंग हम फिंगर टिप से करते हैं। जब हम बॉडी पर स्क्रबिंग कर रहे हैं तो हमारा हैंड है थोड़ा काफ़ी हार्श होगा, क्योंकि जब हम बॉडी जो होती है हमारी फेस की तरह सेंसिटिव नहीं होती, इसलिए हमें फेस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ता है। बॉडी में ऐसा कोई इशू नहीं होता, पर बॉडी पर भी आपने क्लाइंट से पूछ लेना है कि उन्हें कितना प्रेशर चाहिए। बॉडी में कम से कम आपने five to six minute massage देनी है, जबकि फेस पर हम two to three minute scrubbing कर सकते हैं। स्क्रब से हमारी बॉडी के डेड सेल्स रिमूव हो जाते हैं, पॉल्यूशन रिमूव करेगा स्क्रब और स्किन को ब्राइटन कर देगा। हमें बॉडी के हर पार्ट को क्लीन कर सकते हैं, पर हम अपनी बैक को अच्छे से क्लीन नहीं कर सकते, इसके लिए हमें किसी अदर पर्सन की हेल्प लेनी पड़ेगी। बहुत।
जब किसी और से full body polishing करवाते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। होल बॉडी में आपने इसी तरीके से स्क्रबिंग करनी है, चाहे वो हैंड हो, लेग्स हो या टमी हो। सिक्स मिनट massage करने के बाद आपने अच्छे तरीके से वाइप आउट कर देना है। और उसके बाद हम दे रहे हैं टॉवल स्टीम। टॉवल स्टीम से क्या होगा, हमारी बॉडी के जो डेड स्किन सेल्स हैं वह रिमूव हो जाएंगे, स्किन के पोर्स बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो जाएंगे, जिस वजह से हमारी स्किन अच्छे से एंटीऑक्सीडेंट रिलीज़ कर पाएगी और स्किन में से टैन भी रिमूव हो जाएगी।
अच्छे से टावल स्टीम देने से हमारी बॉडी के पोर्स काफ़ी अच्छी तरीके से ओपन हो चुके हैं। अब जो भी हम प्रोडक्ट स्किन पर यूज़ करेंगे उसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट आने वाला है। तो नेक्स्ट प्रोसेस हमारा क्रीम का है। पूरी बॉडी पर अच्छे से क्रीम को अप्लाई कर लें और एक अच्छा सा massage देना है जिससे हमारे क्लाइंट को अच्छा रिलैक्स फील हो, क्योंकि massage का काम ही रिलैक्सेशन का है। आपको इतना अच्छा massage देना है कि क्लाइंट खुश हो जाए। मेरा मानना है क्रीम क्रीम प्रोडक्ट जब भी आप अच्छे से अप्लाई करते हैं, एक अच्छा स्टॉक लेते हैं massage का, तो उस सस्ता प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा रिजल्ट दे सकता है। बट अगर आपका बहुत ही महंगा प्रोडक्ट हुआ और आपने अच्छे से वर्क नहीं किया, तो अच्छे से massage नहीं किया, तो शायद हो सकता है वो जो उसकी प्रॉपर्टीज़ है उनको लूज़ उसको लूज़ कर जाए। तो आप इस चीज़ का ध्यान दें। अगर आपको एक प्रोडक्ट की पूरी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करना है, एक अच्छा रिजल्ट चाहिए, तो आपने बहुत अच्छे तरीके से massage देनी है। आपका हैंड मूवमेंट बहुत अच्छा होना चाहिए। क्लाइंट को प्रॉपर तरीके से रिलैक्सेशन करवाना है, क्योंकि जितना क्लाइंट को रिलैक्सेशन होगा आपको उतना अच्छा रिजल्ट देखने मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया कीजिए। हम इतनी मेहनत करते हैं तो एक लाइक तो बनता ही है। फुल आपने पूरे अच्छे तरीके से massage देनी।
क्रीम की massage करते समय आपने ध्यान देना है, बहुत अच्छे तरीके से आपने क्रीम को स्किन में पेनिट्रेट करना है। आपने बिल्कुल भी वेट टिश्यू पेपर या टावल से क्रीम को रिमूव नहीं करना, क्योंकि जितने अच्छे तरीके से आप बॉडी में क्रीम को पेनिट्रेट कर दोगे उतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा, उतना ज़्यादा मॉइस्चर स्किन में लॉक हो जाएगा। और उसके बाद हमने यूज़ किया है बॉडी ऑयल। बॉडी ऑयल की भी आप अच्छे तरीके से massage दें। उसके बाद बॉडी ऑयल को बिना उतारे हमने यूज़ किया है मास्क। मास्क बहुत अच्छे तरीके से आपने अप्लाई कर लेना है। अगर आपका मास्क ठीक है तो आप उसमें रोज़ वाटर का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ब्रश से लगाना है तो ब्रश से अप्लाई करें, आप हैंड से भी अप्लाई कर सकते हैं। और मास्क को आपने प्रॉपर तरीके से सुखाना नहीं है, केवल सेमी ड्राई करना है। और मैंने अच्छे से इनका सेमी ड्राई कर लिया था, टेन मिनट्स के लिए छोड़ दिया था। उसके बाद टोनर का यूज़ करके अच्छे से massage दे के आपने मास्क को उतार लेना है। बहुत अच्छे तरीके से हम कर रहे हैं massage और उसके बाद अच्छे से हम टावल से प्रॉपर तरीके से मास्क को उतार देंगे। देखिए कितने अच्छे तरीके से इनकी स्किन ग्लो करने लगी है, काफ़ी हद तक इनकी स्किन की tanning रिमूव हो गई है। कितना अच्छा रिजल्ट आया है, कितनी skin bright and soft smooth लग रही है और tanning भी काफ़ी अच्छे तरीके से रिमूव हो चुकी है। तो अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thanks for watching my dear friends.
Full body polishing होने के बाद आपने कोई भी बॉडी लोशन स्किन पर अच्छे से अप्लाई कर देना है ताकि मॉइस्चर बना रहे।